Hello everyone, welcome again to our YouTube channel NK maths. आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं CHSL 2023 mains exam यानी कि टीयर टू का जो पेपर हुआ था 2 नवंबर 2023 को, उसमें मैथ्स के जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे उनको सॉल्व करने वाले हैं। आपको बता दें कि टीयर टू में मैथ्स के 30 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे वो SSC CGL का मेंस का पेपर हो या फिर सीएचएसएल का मेंस का पेपर हो, दोनों में ही एग्जाम पैटर्न लगभग सेम है और मैथ्स के जो नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं वो थर्टी क्वेश्चन होते हैं। तो सारे थर्टी क्वेश्चन हम हिंदी इंग्लिश दोनों में यहाँ पर लिखे हुए हैं क्वेश्चन के फॉर्म में और सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कराएंगे पूरे थर्टी क्वेश्चंस की। ठीक है, पीडीएफ के लिए आप हमारा Telegram group NK maths Nandu Kumar join कर लें, जिसकी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अदरवाइज आप टेलीग्राम पे जाके उसे सर्च भी कर सकते हैं। ठीक है, आप इंस्टाग्राम पे अगर हैं तो वहाँ मुझे जरूर फॉलो कर लीजिए, Nk maths सर्च कीजिए और फॉलो कीजिए। ठीक है, स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। I hope कि आपने हमारा चैनल Nk maths सब्सक्राइब करके रखा होगा। अगर नहीं सब्सक्राइब किए हैं, अभी नए हैं हमारे चैनल पे, तो जरूर से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे और वीडियो देखने के लिए। ठीक है, जो भी एसएससी के पेपर होते हैं हम उनमें जनरली मैथ्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करके उनका सोल्यूशन वीडियो के फॉर्म में आपको प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है, और बाकी मैंने पीडीएफ के लिए बता ही दिया। इसके अलावे मैं सीजीएल और सीएचएसएल जो टीयर वन के पेपर हुए थे 2023 वाले, उनका चैप्टर वाइज मैथ सोल्यूशन भी कर रहा हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। आप जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं और उन्हें भी देख सकते हैं। ठीक है, फिलहाल मैं इस वीडियो में मेंस CHSL 2023 जो आपका 2 नवंबर को हुआ था उसके मैथ्स के क्वेश्चन को सॉल्व करने वाला हूं। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है, और कमेंट कर जरूर कर देना। पहला क्वेश्चन है अपने पास दोस्तों, for an electric bill for rate this, what is the difference between a discount of 30% and two successive discounts of 26% and 5%? देखो हमें डिस्काउंट बताना है। एक बार आपको डिस्काउंट दिया गया है 26 और 5 का टू सक्सेसिव, और एक बार 30% का सिंगल डिस्काउंट मिला है। तो अगर हम इन दोनों का सक्सेसिव पहले निकालें कितना होगा। सक्सेसिव कैसे निकालते हैं discount, minus A minus B और plus A B by hundred, जिसको आप इस फॉर्मेट में भी लिख सकते हो A plus B minus A B by hundred. तो यहां से मैं सक्सेसिव निकाल लूंगा इस फॉर्मूले से, तो ये हो जाएगा आपका 26 और 5 31 और माइनस इन दोनों का प्रोडक्ट यानी कि 26 इंटू फाइव बाई हंड्रेड। ये 5 से कट जाएगा 20 25 सौ, 2 से इसको काटोगे 13 दूना 26, ठीक है, और नीचे 10 बच गया, तो ये 31 माइनस वन पॉइंट थ्री आ गया, राइट। अब 1 को अगर माइनस कर दोगे तो 30 बचेगा, तो ये आपका 30 और माइनस जीरो पॉइंट थ्री आ रहा है। अच्छा देखो, पहला जो डिस्काउंट था वो 30% का था, सेकेंड डिस्काउंट आ गया 30 माइनस जीरो पॉइंट थ्री, तो जो डिफरेंस आ रहा है वो कितने का आ गया, 0.3% का। तो बस यही डिफरेंस होगा। इसको आप रुपए में कन्वर्ट कर दो, 50,000 का 0.3% निकाल दो, डिफरेंस जो होगा वो 0.3% ऑफ कितना, 50,000, 50,000 ही था ना। अब इसका अगर 1% आप निकालोगे, दो जीरो कैंसिल आउट होगा, इस डेसिमल से एक और कटेगा तो 50 या 150 आएगा, यानी कि ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर होगा पहले क्वेश्चन का। इसके और भी कई सारे तरीके हैं, लेकिन यही आसान मुझे लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a shopkeeper sold his goods at half the list price and thus lost 17%. If he had sold on the listed price then his gain percentage would be. अच्छा देखो आधे पर बेचता है, लेट से लिस्ट प्राइस जो है, लिस्ट प्राइस यानी कि अंकित मूल्य, अगर मैं इसको 100 मानता हूं, अब कह रहा है कि अगर वो 50% पर बेचता है तो उसको 17% की हानि हो जाती है। मान लो पचास रुपए में बेचता है तो ये सत्रह रुपए का लॉस दे देता है, यानी कि उसके पास 17 माइनस कर लो 100 में से, तो 83% की ये वैल्यू हुई। अब कह रहा है कि अगर वो पूरे 100 पर ही बेच देता तो क्या फायदा होता। अच्छा बताओ, अब यहां से एक तो तरीका है हमारे पास, 17% का लॉस हुआ, देखो ऐसे में कैलकुलेशन बढ़ जाएगा क्योंकि यहाँ से हमें 100% ऐसे कैलकुलेशन बढ़ेगा नहीं, आप 1% की वैल्यू निकालोगे तो ये 50 बाई 83 और 100% की जो वैल्यू आएगी उसको 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये 5000 अपॉन 83, ये आपका आ गया लिस्ट प्राइस के बराबर। ठीक है, कहने का मतलब ये है, सॉरी लिस्ट प्राइस के बराबर मैं बोल रहा हूँ, ये जो 100% हमने निकाला है ये इसका कॉस्ट प्राइस आ गया, कितना आया 5000 और बटा 83, ये कॉस्ट प्राइस है। अगले बार बेचेगा कितने में, तो बेचेगा अंकित मूल्य पर, यानी कि 100 रुपए पर बेचेगा। अब बताओ एसपी अगर 100 है, सीपी आपका कितना है, सीपी है 5000 डिवाइडेड बाई 83, इनका रेशियो ले लो, रेशियो लोगे तो ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट होगा, ये 50 बचेगा और ये 83। यहाँ से देख लो, अब ये 50 है तो ये 83 है, अगर ये 100 होता तो ये कितना होता, डबल होता, यानी कि तीन दूना छः, आठ दूना सोलह, तो कितने का फायदा हो गया 66% का। तो 66% का इसको प्रॉफिट मिल जाता है। एक तरीका तो ये है अपने पास। दूसरा तरीका था, हम यहाँ से देखते कि 17% का लॉस हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि सीपी अगर 100 है तो एसपी उसका कितना गया 83 का, यही हुआ ना। अब कह रहा है कि यदि वह अंकित मूल्य पर बेचा होता, अच्छा आधे दाम में बेचा है, ये बात भी है कि ये हाफ प्राइस है, ये जो एसपी है ये लिस्ट प्राइस का हाफ है, तो यहां से मैं लिस्ट प्राइस बता सकता हूं कि लिस्ट प्राइस कितना होगा, यानी कि अंकित मूल्य इसका डबल रहा होगा, यानी 166 होगा। तो अब बताओ अगर 166 में ही बेचे तो क्या प्रॉफिट होगा, 100 का खरीदा है 166 में बेचेगा तो 66% का प्रॉफिट होगा। And I think this one is easy. अगला क्वेश्चन है, the average weight of 40 students of a school is 52 KG. If the weight of the teacher is included the average weight rises by 500 grams, find the weight of the teacher. अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ पे देख सकते हैं 40 स्टूडेंट्स हैं, जो एवरेज है पहले से वो 52 केजी है। टीचर को मिलाने से होता क्या है कि 500 ग्राम्स का इंक्रीज हो जाता है एवरेज में। अच्छा बताओ, अगर टीचर फोर्टी, फिफ्टी टू के जी का ही रहता तो ऐसे में एवरेज पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, लेकिन एवरेज जो है वो कितना बढ़ा है, हाफ बढ़ा है, हाफ के जी बढ़ा है। और कितने लोगों का बढ़ा है, 40 स्टूडेंट्स थे और एक टीचर, यानी 41 लोगों का टोटल बढ़ा है, यानी कि आप बोलोगे कि 20.5 बढ़ा है। ठीक है, अब 20.5 एवरेज कब बढ़ेगा, जब जिसको हम इंक्लूड कर रहे हैं ना उसकी वैल्यू ओरिजिनल एवरेज से 20.5 फाइव ज़्यादा हो, ठीक है, यानी कि टीचर का जो वेट होगा वो होगा 52 और प्लस 20.5, यानी कि ये हो गया 72.5। तो फिर से ऑप्शन डी क्वेश्चन नंबर थ्री का भी डी, राइट। आप डायरेक्ट फॉर्मूला भी याद कर लिख सकते हो यहाँ पर, जिसमें होगा ओल्ड एवरेज, आप पुराना औसत लिखोगे और प्लस माइनस यहाँ पर वृद्धि या फिर कमी लिखोगे, ठीक है, और इनटू का नंबर लिखोगे, ठीक है, जो ओरिजिनल फाइनल अभी नंबर है वो। अगला सवाल है the diameter of a hemispherical bowl is 21 centimetre, volume of the bowl. अच्छा, हेमीस्फीयर यानी कि स्फीयर का हाफ, इसका जो वॉल्यूम होता है वो क्या होता है, two by three and pi r cube, right. तो आप यहाँ पर लिखोगे टू बाई थ्री, पाई की वैल्यू हमें ट्वेंटी टू अपॉन सेवन ही रखना है, आर का क्यूब। अब देखो यहाँ पर ये डी की वैल्यू है तो आर कितना होगा, ट्वेंटी वन का आधा, ठीक है, तो आप twenty one by two, twenty one by two और ट्वेंटी वन बाई टू लिखोगे, यही होगा। काटना पीटना होगा अब यहाँ से, तो ये सात या इक्कीस है, ये इक्कीस कट गया, दो से दो कट गया, अब इक्कीस का स्क्वायर हो गया चार सौ इकतालीस और गुणा में इस दो से इसको ग्यारह बार में काट दिया तो ग्यारह बटा दो, ग्यारह से अगर मैं मल्टीप्लाई करूं तो ये होगा वन, ठीक है, और फिर ये चार और एक पाँच, फिर चार और चार आठ और फिर चार, इसको दो से डिवाइड करोगे चौबीस से शुरू होगा, चौबीस से एक ही ऑप्शन शुरू हो रहा है, वो है option A. Question number four का जो राइट आंसर हुआ वो हुआ ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, number is increased by 25% then decreased by sixteen percent, final value of the number. देखो हम वही फॉर्मूला लगाएंगे, एक बार 25% इंक्रीज हुआ तो आप लिख लो प्लस 25, नेक्स्ट केस में 16% डिक्रीज हुआ माइनस सिक्सटीन, प्लस माइनस माइनस और A into B by hundred, यानी कि 25 इंटू सिक्सटीन बाई हंड्रेड। ये 25 से कटेगा, 25 चौके सौ, चार से कटेगा, चार चौके सोलह। इसको माइनस कर दो या डायरेक्ट आप देखो ये माइनस और ये माइनस ऐड हो जाएगा, तो ये 25 माइनस का 20, तो ये प्लस का 5% आ रहा है, it means increased by 5%। Plus का मतलब कि 5% की वृद्धि हो गई, ठीक है, तो अंतिम मान जो होगा उसमें 5% बढ़ जाएगा, 5 का C. Next question, question number six की बात करें, the concentration of three wines A B and C are 10, 20 and 30% respectively, they are mixed into the ratio this resulting in a 23% concentration solution, find the volume of x, value of x, sorry. देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले देखो पहला टेन परसेंट, सॉरी पहला जो था अपने पास टेन परसेंट था, ten percent it means ten upon hundred, right. इसका कितना पार्ट हमने लिया, टू पार्ट इंटू टू हो गया, प्लस सेकेंड टाइप में ट्वेंटी परसेंट कॉन्सेंट्रेशन था, it means twenty by hundred, and इसका थ्री पार्ट लिया गया था तो it is multiplied by two, three हो गया, plus third one is thirty percent, so that it is written as thirty by hundred.
इंटू एक्स पार्ट था तो एक्स, और टोटल जो बना, total means sum of this ratios values, ठीक है। इनका टोटल कर लो, इनको ऐड करोगे तो यह आएगा तीन और दो पाँच plus x, five plus x, total का कितना ट्वेंटी थ्री परसेंट, तो ये हो गया ट्वेंटी थ्री बाई हंड्रेड। अब हंड्रेड परसेंट चूंकि कॉमन है तो हंड्रेड को हमने काट दिया सभी तरह से, ये आ गया ट्वेंटी और ये सिक्सटी, it means eighty और प्लस थर्टी एक्स, this इसको मल्टीप्लाई कर दो तो ये वन वन फाइव एक्स और प्लस ट्वेंटी थ्री एक्स, सॉरी यहाँ एक्स नहीं आएगा, एक सौ पंद्रह प्लस तेईस एक्स, एक्स को एक साइड करेंगे तो ये आ जाएगा सेवन एक्स, इनको एक साइड ले जाओगे तो इनका डिफरेंस आ गया थर्टी फाइव, तो एक्स की वैल्यू आ गया फाइव, तो ऑप्शन ए में है, ऑप्शन ए आंसर हो गया। नेक्स्ट में आपको बहुलक बताना है, यानी कि मोड बताना है। बहुलक का मतलब क्या होता है, देखो यहाँ पर नंबर ऑफ पेशेंट्स गिवन है, जिसका नंबर ज्यादा होता है वही बहुलक होता है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी, जिसका भी फ्रीक्वेंसी यानी कि बारंबारता, ठीक है, यानी जिसका फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम होता है वो होता है आपका बहुलक यानी कि मोड। इसमें देख लो कौन सा सबसे ज्यादा बार आया है, तो सात सबसे अधिक है और इसका जो वैल्यू है वो एट है, तो एट अपना हो जाएगा क्या, बहुलक, सात। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट में बोला गया है this equal to this then P by Q. P by Q हमसे पूछा गया है। एक काम कर सकते हैं हम, देखो आ, ये ध्यान दीजिएगा, ये थ्री नहीं है, दिस इज क्यूब रूट, और ये भी थ्री नहीं है, ये भी क्यूब रूट है, ठीक है ना, इस टाइप से क्वेश्चन है। अच्छा, अब मैं इसको इस साइड लेके आऊं तो ये चूंकि क्रॉस में है तो इधर डिवाइड होगा, यानी कि ये होगा cube root of zero point zero eight into zero point eight into P upon this value, it means Q. Right side में बच गया आपके पास, आप चाहो तो ये डेसिमल को हटा दो एक ही बार, या मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, ठीक है। अगर हटा दोगे तो यहाँ नीचे हजार आएगा और यहाँ नीचे कितना आएगा दस, यानी कि टोटल हो जाएगा ये दस हजार और ये आठ अट्ठे चौंसठ, ये बचेगा। अच्छा बताओ अब क्या मैं दोनों साइड, एक मिनट, अब देखो दोनों साइड अगर मुझे क्यूब करना हो, इस क्यूब को हटाना है तो हमें करना क्या होगा, क्यूब करना होगा तभी क्यूब हटेगा। अब अगर मैं इसको क्यूब करता हूं, दोनों साइड अब क्यूब करना होगा, ठीक है, दोनों साइड क्यूब करेंगे तो इधर का क्यूब हटेगा, ये बनेगा zero point zero eight into zero point eight into P divided by Q. Right side में होगा चौंसठ का क्यूब हम करेंगे तो ये चौंसठ का क्यूब, और नीचे इसका क्यूब करेंगे तो ये दो और दो चार जीरो है, तो चार का क्यूब बारह, यानी कि ये दस के पावर बारह होगा, यही होगा।
अब देखो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, इस डेसिमल को हटाते हैं, नीचे टेन आएगा, इस डेसिमल को हटाएंगे और इस डेसिमल को तो दो और एक तीन जीरो आ जाएगा, यानी कि हजार आ गया। अच्छा, इस हजार से अब देखना, इस हजार से मैं इसको काटूंगा तो ये तीन जीरो है, यहाँ बारह जीरो है, तो यहाँ हमारे पास नौ रह जाएगा, ठीक है ना, ten to the power nine rest बचेगा अपने पास। अच्छा, इन दोनों से भी हम काट सकते हैं, ये आठ अट्ठे चौंसठ है तो इससे में से एक चौंसठ कटेगा तो ये चौंसठ का स्क्वायर रह जाएगा। It means हमारे पास p by Q कितना बचा, सिक्सटी फोर का स्क्वायर और टेन टू the power nine. अब देखो ये p by Q ऐसे रहने दो और सिक्सटी फोर के स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, आठ का स्क्वायर चौंसठ होता है और इसका स्क्वायर है और नीचे ये टेन टू the power nine है। अब ये हो गया eight to the power four और ये टेन टू the power nine हो गया, तो p by Q हुआ कितना आपका, eight to the power four into ten to the power minus nine. जब इसको ऊपर ले जाओगे तो पावर माइनस में हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हुआ वो हुआ ऑप्शन डी, राइट। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, a person covers one by four of his journey at the speed of twenty five kilometre per hour, half of the journey at एक मिनट पच्चीस की रफ्तार से और वन बाई फोर पार्ट फोर्टी की रफ्तार से और शेष फिफ्टी की रफ्तार से। यहाँ भी वैसे है हाफ ऑफ द जर्नी, लेकिन यहाँ पे हाफ है, ठीक है। एट अच्छा चलो दोनों पे हमें चेक करना होगा कि सही क्या है। अब दोनों अलग अलग हो गया, इंग्लिश में अलग डेटा है, हिंदी में अलग डेटा है। हमें बताना है एवरेज स्पीड फाइनल क्या हुआ। आपको पता है कि एवरेज स्पीड के लिए जो फॉर्मूला यूज होता है that is total distance, यानी कुल दूरी और अपॉन टोटल टाइम, कुल समय, यही होता है। तो अगर मैं टोटल डिस्टेंस की बात करूं, देखो यहाँ वन बाई फोर है, यहाँ वन बाई फोर है, तो अगर टोटल डिस्टेंस मैं फोर ही लेता हूं, लेट से टोटल डिस्टेंस फोर है, तो नीचे देखो अब हमें चूंकि टाइम लिखना है, आपको पता है time equals to distance by speed होता है, ठीक है। तो पहला हमें तीन अलग अलग पार्ट में डिस्टेंस कवर किया गया है, पहला वन बाई फोर है, तो अगर टोटल मैंने फोर को लिया है तो पहला इसका वन बाई फोर पार्ट कितना हो जाएगा, वन यूनिट। फिर से वन बाई फोर पार्ट कितना होगा, वन यूनिट, तो रिमेनिंग पार्ट कितना हो जाएगा, एक और एक दो इसमें से निकल गया तो दो यूनिट रिमेनिंग होगा। अभी मैं हिंदी वाले के अकॉर्डिंग सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखो ये वन यूनिट था, टाइम यहाँ पर स्पीड क्या था ट्वेंटी फाइव का, मैंने डिस्टेंस बाय स्पीड कर दिया कि टाइम निकल जाए। नेक्स्ट केस में आपका डिस्टेंस कितना था वन और स्पीड कितना था फोर्टी का। लास्ट टाइम में डिस्टेंस था टू और स्पीड कितना था फिफ्टी का, तो ये टोटल टाइम निकल आया। अब ऊपर हो गया चार, इनका एलसीएम ले लो आप, अगर एलसीएम चलो इसको काट दो तो दो से ये भी पच्चीस बार में कटेगा, तो एक और एक दो बटा पच्चीस है। एलसीएम लेंगे पच्चीस और चालीस का, तो 400 हम मान के चलते हैं, ठीक है, 400 आ जाएगा अपने पास। 40 से काटोगे तो ये 10 बार में कट जाएगा और 25 से काटोगे तो 16 बार में, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया दो बटा पच्चीस था तो सोलह दूना बत्तीस, ये आ गया चार और गुना में चार सौ और डिवाइडेड बाई बत्तीस और दस कितना हो गया भाई, बयालीस। तो ये दो दूना चार और ये इक्कीस दूना बयालीस, आगे तो नहीं कट रहा है, इसका मतलब चार हमने गलत ले लिया था, ठीक है। देखो तरीका यही है। अब मैं इंग्लिश वाले के हिसाब से सॉल्व करके देखता हूं कि क्या होता है। ये सब ऐसे ही रहने दो, बस यहाँ से वैल्यू हमारा चेंज होगा, ठीक है। देखो जैसे मैंने बोला कि टोटल अगर हमने डिस्टेंस फोर यूनिट माना तो पहले वन बाई फोर यूनिट वो जो कि वन हुआ, फिर हाफ ऑफ द जर्नी यानी कि टू, और फिर बाकी रिमेनिंग, तो दो और एक तीन अगर चला गया तो रिमेनिंग वन यूनिट हुआ, यानी कि तीन पार्ट में डिस्टेंस कवर हुआ, जिसमें पहला डिस्टेंस वन, अगला टू और अगला फिर से वन। अब ये जो डिस्टेंस था यहाँ स्पीड इसका ट्वेंटी फाइव का था, राइट, यहाँ पे स्पीड फोर्टी का था और लास्ट में कितने का था, फिफ्टी का। अभी हम फिर से ऐड करेंगे, इसको टू से काटेंगे तो ये ट्वेंटी आ जाएगा। अच्छा ये फोर है, नीचे देखो इनका एलसीएम कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी और पचास का, ये एलसीएम सौ हो गया, पच्चीस चौके सौ, बीस पच्चीस सौ और पचास दूना सौ, तो ये आ गया सौ चौके चार सौ और डिवाइडेड बाई इनको जोड़ लो पाँच चार नौ दो ग्यारह, तो ये चार सौ बटा ग्यारह आ गया, यानी कि अब ग्यारह से काटोगे ग्यारह यहाँ तैंतीस, फिर सात जीरो, तो ग्यारह छके छियासठ, थर्टी सिक्स से क्वेश्चन स्टार्ट होगा आंसर, और ग्यारह छके छियासठ तो फोर बाई ग्यारह आएगा, ठीक है। ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर है नाइन का, सही एड किया है। अच्छा छियासठ है तो चार ही बचेगा ना, ऑप्शन ए, ठीक है ना, ये गलत है। तो इंग्लिश वाला डेटा यहाँ पर सही है, यहाँ पे वन बाई टू होगा, राइट, वन बाई फोर नहीं होगा, अपना इसको ठीक कर लेना। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, ए एंड बी इधर sorry enter into a partnership with rate this and this respectively in a company for a year. After seven months C gets into the up partnership with them with rate thirty thousand and A withdraw his contribution after nine months. What would be C's share in the profit assuming a total profit of thirty nine hundred at the end of the year? Okay, देखो मैंने यहाँ पे A लिख लिया, B लिख लिया और C लिख लिया। A का क्या है, A पच्चीस हजार लगाता है भाई, कितने दिनों के लिए? A जो है नौ महीने बाद अपना कंट्रीब्यूशन वापस ले लेता है, तो A का कंट्रीब्यूशन नाइन मंथ्स तक रहा। B का कंट्रीब्यूशन कितना है, फिफ्टी थाउजेंड, और इसका कंट्रीब्यूशन पूरे साल रहा क्योंकि इसने अपना कंट्रीब्यूशन विदड्रॉ नहीं किया है। C ने कितना कंट्रीब्यूट किया था, थर्टी थाउजेंड, कितने समय के लिए कंट्रीब्यूट किया, ये सात महीने बाद आया है, after seven months. It means year के एंड में इसके लिए फाइव मंथ्स बचे हैं, ठीक है। तो ये कंट्रीब्यूशन का रेशियो हो गया या इन्वेस्टमेंट का। अब इनका फाइनल रेशियो निकालो, काट पीट के अगर कटता है तो, जैसे मान लो मैं इसको काट देता हूँ थ्री टाइम्स, तो ये थ्री से थ्री टाइम्स कटेगा, ये थ्री से फोर टाइम्स और ये थ्री कैंसिल आउट हो गया। अब मैं फाइव और जीरो फिफ्टी काट सकता हूँ, नहीं फाइव को काटता हूँ यहाँ से, ठीक है, और इसको दो पच्चे दस, ये पचास है ओवर तो पच्चीस बार में मैं काट रहा हूँ, इससे ये भी दो से पच्चीस बार में ये कट गया। तो एबीसी का जो रेशियो आ गया ना वो आया आपका थ्री, फोर टू ज़ा एट और ये टू। अब इनका सम कितना हुआ, आठ तीन ग्यारह और दो तेरह। टोटल प्रॉफिट जो आ रहा है वो थर्टीन यूनिट का क्वेश्चन में थर्टी नाइन हंड्रेड है, तो वन यूनिट की वैल्यू थ्री हंड्रेड और हमें बताना है सी का हिस्सा, it means to की वैल्यू, तो टू की वैल्यू सिक्स हंड्रेड, तो सिक्स हंड्रेड रुपीज उसका शेयर हुआ प्रॉफिट में। Question number eleven, the cost of four chairs and three tables is twenty one hundred, cost of five chairs and two tables is this, find the cost of a chair. देखो फोर चेयर्स और प्लस थ्री टेबल, इनका कॉस्ट जो है ये ट्वेंटी वन हंड्रेड है। सेकेंड केस में टू टेबल है और फाइव चेयर्स हैं, फाइव चेयर्स और टू टेबल, इनका कॉस्ट जो है वो सत्रह सौ पचास है, ठीक है ना। हमें बताना है एक कुर्सी यानी चेयर की कीमत, तो हमें इसको सेम करना होगा। सेम कैसे करेंगे, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। अब देखो ये टू से मल्टीप्लाई करोगे इसको भी और इसको भी थ्री से, और यहाँ भी टू से मल्टीप्लाई और यहाँ से भी थ्री से। अब हमें इससे मतलब ही नहीं है क्योंकि ये तो हम सेम कर रहे हैं तो ये कैंसिल होगा। अब हमें माइनस करना है ओवरऑल, तो इन दोनों का डिफरेंस लेंगे। ये हो गया पाँच तिया पंद्रह और ये चार दूना आठ, fifteen minus eight this is seven C, और यहाँ पर हो गया इनका प्रोडक्ट माइनस इनका प्रोडक्ट, तो ये पाँच तिया पंद्रह और सत्रह तिया इक्यावन और एक बावन, ये आवा है बावन पचास और ये इक्कीस दूना बयालीस सौ। डिफरेंस कितना होगा, और दोनों बावन बयालीस रहता तो हजार का डिफरेंस आ जाता, तो ये हजार और पचास का डिफरेंस हुआ, तो सी की वैल्यू पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच यानी डेढ़ सौ। Option D is the answer, one fifty rupees per chair. Question number twelve की बात करें, ये कह रहा है a person borrowed some money on simple interest, after three years he return four by three of the money to the lender, what was the rate of interest. अच्छा अच्छा एक चीज यहाँ पर भी देखना, हिंदी में यहाँ पर भी ये गलत है, यहाँ थ्री बाई फोर है लेकिन यहाँ पर फोर बाई थ्री है। एक्चुअली में ये फोर बाई थ्री ही रहना चाहिए, तभी प्रॉफिट होगा उसको और ये कुछ इंटरेस्ट पे कर पाएगा, ठीक है। देखो कहने का मतलब क्या है कि अगर मैं बात करूं प्रिंसिपल वन था तो अमाउंट उसने कितना वापस किया, four by three of principal यानी फोर बाई थ्री वापस किया। रेशियो अगर आप सीधा करोगे तो ये थ्री वन जा थ्री और ये फोर हुआ। अब अगर थ्री से कोई वैल्यू फोर हो जाती है तो हमने इंटरेस्ट कितना पे कर दिया, वन यूनिट का। अब हमें बताना है रेट, तो रेट का फॉर्मूला आप डायरेक्टली लगा सकते हो, S I into hundred upon principal into time. S I कितना है वन यूनिट और इंटू हंड्रेड तो ये हंड्रेड ही रह गया। प्रिंसिपल कितना है यहाँ पर थ्री और टाइम भी कितना है थ्री ईयर्स, तो ये हंड्रेड बाई नाइन आ गया, तो ग्यारह नब्बे निन्यानवे, तो eleven is to one by nine percent is the answer, option D. Question number thirteen की अगर मैं बात करूं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आपको बोला गया है एक खंभा बारह मीटर।
के इस्पात के तार की मदद से जमीन पर लंबवत रूप से खड़ा है जो शीर्ष से बंधा हुआ है, ठीक है, और जमीन पर अधिष्ठित है। इस्पात का तार क्षैतिज जमीन से 30 डिग्री का कोण बनाता है खंभे की ऊंचाई। कहने का मतलब एक पोल है वर्टिकली वो ग्राउंड के साथ 12 मीटर स्टील वायर के साथ खड़ा है, यानी कि मान लो ये पोल है और ये स्टील वायर है 12 मीटर का और ऐसे खड़ा है, ठीक है, और यहाँ पर जो एंगल बनाता है वो 30 डिग्री का बनाता है, तो ये कितना हुआ आपका। अगर आपने पढ़ा हो कभी भी हाइट एंड डिस्टेंस तो आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। अगर ये 30 है तो ये 60 बनेगा, 90 में से माइनस कर देंगे। अब आपने रेशियो पढ़ा होगा, ये देखो जो भी वैल्यू 90 के सामने होता है ना, 30 के सामने उसका आधा होता है। तो 90 के सामने अगर 12 है तो 30 के सामने यानी कि यहाँ पे कितना होगा, उसका आधा यानी कि 6 होगा। 30 के सामने ये हुआ ना, ये तो हुआ 60 के सामने, ये 30 वाले का रूट थ्री टाइम्स होता है तो ये सिक्स रूट थ्री होगा, लेकिन हमसे ये पूछा गया है तो 6 आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है। अदरवाइज आप यहाँ पर साइन कॉस भी लगा के सॉल्व कर सकते थे। 13 का ए। 14 की बात करें, यहाँ फिर से आपको मोड बताना है बहुलक, तो आप काउंट कर लो, जो मैक्सिमम टाइम्स आया, जो भी मैक्सिमम टाइम्स आया वही आपका मोड होता है। मोड मीन्स जो भी सबसे अधिक बार आया वो बहुलक हुआ, ठीक है ना। काउंट करो यहाँ पर ट्वेंटी, देखो ऑप्शन से हम ले लेते हैं ना, ऐसे तो बहुत काउंट करना पड़ेगा। 21 को काउंट करो कितनी बार आता है, 1, फिर आपका यहाँ पे 2, तो ये 2 टाइम्स आया। 16 को देखो, 16 यहाँ पे 1 2 3, 3 टाइम्स आया। 6 को चेक करो, 6 कितने टाइम्स आया है यहाँ पर, 1, इसमें 6 नहीं है, यहाँ 2, यहाँ 3, ये भी 3 टाइम्स आया, तो 15 ही आंसर होगा, क्योंकि ये तो दोनों सेम टाइम पर ही आया है तो दोनों आंसर होगा नहीं, और ये कम ही है तो ऑप्शन डी ही आंसर होना चाहिए 14 का, कोई इसमें अब आगे काउंट करने की जरूरत नहीं है। बाकी 15 आप काउंट कर सकते हो, ये एक बार हुआ, ये second, this one is third and this is fourth, तो ये 4 टाइम्स आया, तो ये हुआ आपका बहुलक। नेक्स्ट है ए और बी एक काम को 9 दिन में पूरा कर सकते हैं, बी सी उसे 18 दिन में, ए बी सी मिलकर उसे 8 दिन में, ए सी को काम करने में कितना दिन लगेगा। देखो ए बी को 9 डेज, ओके, बी सी को 18 days and A B C तीनों को काम करने में 8 डेज लगते हैं। इनका एलसीएम ले लेंगे जो कि टोटल वर्क बनेगा। देखो अगर ये क्वेश्चन नहीं समझ आया ना तो आप मेरे दोस्त ध्यान से समझ लो, टाइम एंड वर्क की मैंने बहुत अच्छी एक वीडियो बना रखी है जिसमें मैंने सीजीएल 2023 के टीयर 1 के सारे क्वेश्चन किए हैं, लगभग 2 घंटे की वीडियो है, आप जाके जरूर देखना। और उसमें स्टार्टिंग के 10 मिनट में मैंने बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट उसमें समझा रखा है, तो अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है आपका टाइम एंड वर्क का तो जरूर वहां जाके चेक कर सकते हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके सीजीएल टीयर 1 2023 का मैथ सोल्यूशन चैप्टर वाइज देख सकते हैं। इनका एलसीएम जो आएगा आपको पता है कि देखो इन दोनों का एलसीएम तो 18 ही है, अब 8 को मिलाना है, 1 2 है तो 4 और मिला लो, 18 चौके 72, ठीक है ना। 36 क्यों नहीं बना ले हम, 36, 36 is the LCM. अच्छा इसको डिवाइड करो, 9 चौके 36, 18 दूना 36 और 8 से 36 कटेगा नहीं, सही था 72 ही सही था भाई।
ओके, अगर ये 72 ही होता तो आठ में बहत्तर और नौ अठे बहत्तर और ये अट्ठारह चौके बहत्तर। अब यहाँ से देखो, अगर मुझे बताना हो हमें किसका निकालना है भाई, ए और सी काम करना चाहते हैं तो ए और सी का हमें बताना है कि एफिशिएंसी क्या होगा, पहले फाइंड आउट करना होगा। अब देखो ए बी सी में से अगर मैं ए बी को माइनस करूं तो सी की एफिशिएंसी निकल जाएगी। तो अगर मुझे सी की एफिशिएंसी लिखना हो केवल, तो आप देखो 9 में से 8 को माइनस करो 1 आएगा, सी की एफिशिएंसी 1 हो गई। अच्छा, अब हमें ए का भी एफिशिएंसी निकालना होगा। ए का एफिशिएंसी कैसे निकालेंगे, इसी ए बी सी में से अगर मैं बी को माइनस करता हूं, इसमें से बी सी को माइनस करता हूं तो ए की एफिशिएंसी आएगी। देखो सी की एफिशिएंसी 1 हो गई, ए की एफिशिएंसी इसमें से इसको माइनस करो, 9 में से 4 गया 5, ए की एफिशिएंसी है 5। अब ए और सी दोनों मिलकर अगर काम करेंगे तो टाइम कैसे निकालते हैं, वर्क बाई एफिशिएंसी। वर्क है 72 यूनिट का, दोनों की एफिशिएंसी ऐड कर लो, 5 और 1 6, 6 से काटोगे तो 12 6 जा 72। Option C is the answer. Question number 15 option C. Question number 16 की अगर मैं बात करूं, दो उम्मीदवारों के बीच हुए चुनाव में 64% मतदाताओं ने मत डाले, जिसमें से 4% मत अवैध घोषित कर दिए गए और एक उम्मीदवार को इतना मत मिला जो कि वैध मतों का 64% था। तो चुनाव में नामांकित मतों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। देखो क्या करेंगे, सबसे पहले अगर मैं मान लूं कि टोटल नंबर ऑफ जो वोट्स इनरोल्ड था वो 100 था अगर, अब इसमें से कह रहा है कि 4% जो है वो अवैध हो गए, तो इसमें से इनवैलिड कितने हो गए, 4। 4 अगर इनवैलिड है तो वैलिड कितने हुए, तो आप बोलोगे वैलिड हो गए 96, राइट। अब कह रहा है कि एक उम्मीदवार को इतना मिला जो कि कुल वैध मतों का कितना था, 64% था, यानी कि 96 का 64%, यही बात है। तो इसको हम एक्स पर भी मान के कर सकते थे। जैसे मान लो मैंने बोला कि टोटल एक्स है, एक्स में से 64% ने वोटिंग की तो 64 इन्होंने वोटिंग की, इसमें से 4% जो है वो अवैध यानी कि इनवैलिड हो गए, तो वैलिड कितने हुए 96%, ठीक है। अच्छा, अब कह रहा है कि जो ये वाली वैल्यू है ना, ये वैध मतों का यानी कि वैलिड का 64% है, तो ये टोटल वैलिड वाला हमने लिखा है एक्स, जिसमें से 64% ने दिया और 4% इनवैलिड हुआ तो 96% वैलिड हुआ। इसका 64% जो मिलता है एक कैंडिडेट को वो कितना है आपका 122 पे 88, ये लिखा हुआ है। तो हमें x की वैल्यू बतानी है, तो ये भी मुश्किल नहीं है, बस काटना पीटना यहाँ थोड़ा मुश्किल लग सकता है आपको, अगर काटोगे आराम से तो आंसर आ जाएगा। जैसे ये 8 से अगर काटें तो 12 अट्ठे छियानवे, और इसको 8 से अगर मैं काटता हूँ तो 8 एक बार में फिर बचेगा 4 और 2 8 पचे 40 और 8 तिया 24 और 8 छक्के 48। अब 12 से ही इसको काट के ट्राई करते हैं, 12 एक बार में 3 3 तो 12 दूना 24, ठीक है, तो 6 3 9 12 अट्ठे छियानवे, एक सौ अट्ठाईस। अब 64 से दो बार में कट जाएगा और ये 2 से कट जाएगा 32 बार में। अब ये देखो आठ चौके बत्तीस और ये पच्चीस चौके सौ, फिर ये दो चौके आठ और ये फिर से पच्चीस चौके सौ और दो से कट जाएगा पचास बार में। तो x की जो वैल्यू आई ये 50 और इंटू ट्वेंटी फाइव इंटू twenty five, तो 25 का स्क्वायर 625। इसको मल्टीप्लाई करो, पाँच पच्चे पच्चीस, ठीक है, और दो पच्चे दस और दो बारह और छः पच्चे तीस और एक इकतीस, तो इकतीस दो सौ पचास आ रहा है। किसी ऑप्शन में है, ऑप्शन ए में है, ठीक है, ऑप्शन ए इकतीस दो सौ पचास ये आंसर हुआ। अगला क्वेश्चन है कि एक लंबवृत्तीय शंकु की त्रिज्या और ऊंचाई में 25% की वृद्धि की जाती है, आयतन में कितना वृद्धि होगा। देखो त्रिज्या और ऊंचाई में वृद्धि किया गया है, आपको वॉल्यूम पता होगा, जो कोन होता है उसका वॉल्यूम होता है one by three pi r square h. R two times आ रहा है यानी कि 25% शंकु की त्रिज्या और ऊंचाई दोनों में ही 25% की वृद्धि की जाती है, तो 25% टू टाइम्स तो हमें चेंज करना ही होगा क्योंकि are two times आ रहा है, एक बार एच आ रहा है तो 25% और चेंज करना होगा। अब आपको पता है कि 25% का मतलब क्या होता है, वन बाई फोर, ठीक है। अब वन बाई फोर तीन बार चेंज होता है, ठीक है, और तीनों बार बढ़ाया जाता है, यहाँ पर इंक्रीज किया जाता है। तो आप बोलो कि अगर फोर पे वन इंक्रीज हो गया तो फोर से फाइव बन जाएगा, सॉरी फोर से फाइव बन जाएगा, और ऐसा तीन बार किया गया है तो हम डायरेक्ट क्यूब कर देते हैं, यानी कि कोई भी वैल्यू 64 से कितना बनेगा 125, तो कितना इंक्रीज होगा ओवरऑल बताओ आप। तो आप बोलोगे दोस्तों कि यहाँ से 36 इस साइड और माइनस कर लो, पाँच में से चार गया एक और 12 में से छः गया छः, 61 का इंक्रीज हुआ किस पे, 64 पे और इंटू का 100, बस ये कैलकुलेट है। तो ये सोलह चौके चौंसठ और ये पच्चीस चौके सौ, अगर मल्टीप्लाई कर लोगे इनको तो ये आ जाएगा पच्चीस से कम पच्चीस बचेगा दो, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ और दो एक सौ बावन। इसको आप सिक्सटीन से डिवाइड कर दो तो सिक्सटीन से कटेगा सोलह नमे एक सौ चौवालीस और बचेगा आपके पास छः और दो आठ, तो सोलह पच्चीस अस्सी, नाइन्टी फाइव से आंसर स्टार्ट होगा जो कि ऑप्शन बी में है, बाकी किसी ऑप्शन में 95 से आंसर स्टार्ट नहीं हो रहा है। अगर वीडियो समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही साथ कमेंट जरूर करें, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर जो कि है question number 18। At a yoga centre 60% of the members are men and 40% of the member are members are women. If the average age of the men is 55 years and average age of women 45, sorry 45, average age of all the members. तो क्यों ना हम डायरेक्ट यहाँ पर एलिगेशन अप्लाई करें, जो कि बहुत आसान होगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। एक तरफ मैं फेल लिख, आ, मेल लिखता हूँ, एक तरफ फीमेल, ठीक है। 60% पुरुष हैं और 40% महिलाएं हैं। पुरुषों का औसत 55 है, मेल का एवरेज 55 है, फीमेल्स का एवरेज कितना है 45। ओवरऑल एवरेज हमें बताना है जो कि पता नहीं है। रेशियो हमें मेल और फीमेल का लिखना होगा। आपको पता है कि मेल जो है वो 60% है और फीमेल जो है वो 40%, तो रेशियो कितना हो जाएगा बीस तिया साठ और बीस दूना चालीस, थ्री और टू का रेशियो हो गया।
अब बताओ मुझे कि ये वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, तो कई सारे तरीका है आपका। एक तो इनका सम जो होगा वो इनके डिफरेंस के बराबर होगा, तो तीन और दो पांच की वैल्यू इनका डिफरेंस ले लो, डिफरेंस कितना है दस, पांच की वैल्यू अगर दो है तो एक दस है तो एक की वैल्यू दो और तीन की वैल्यू कितनी हो गई छः। अब इसकी वैल्यू अगर छः है तो छोटी वाले का देखो दोनों में ये छोटा है ना, तो छोटे वाले में इसको ऐड करेंगे, पैंतालीस और छः इक्यावन, तो फोर्टी वन फिफ्टी वन अपना आंसर हो गया, ठीक है। अगर हम दो की वैल्यू निकालते तो इसमें से माइनस करते, जैसे एक की वैल्यू अगर दो है तो दो की वैल्यू चार, तो हम चार को पचपन में से माइनस करते तो फिफ्टी वन अपना आ जाता है। एटीन्थ का C. Question number nineteen, A and B are events, probability of A is three by eight, probability of B is one by two, probability of A intersection B given है, तो probability of A intersection B, जिसमें देखो इसका मतलब होता है ए नहीं और इसका मतलब बी नहीं, ठीक है ना। देखो अब ये फाइंड आउट करने से पहले आपको इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए। देखो आपको एक फॉर्मूला पता होगा पहले से, probability of A union B अगर हम निकालते हैं तो इसकी वैल्यू क्या होती है, probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B, right. अब अगर आपको निकालना हो probability of complement of A intersection complement of B, तो ये किसके बराबर होता है, this is equal to one minus probability of A union B. अच्छा देखो यूनियन का मतलब ए एंड बी बोथ, दोनों को मिलाकर, ठीक है। तो अगर वन में से हम दोनों को ही, इसका मतलब क्या हुआ कि ए भी नहीं होना चाहिए बी भी नहीं होना चाहिए, यानी कि ए और बी दोनों को आउट करना है। तो ए और बी दोनों को आउट करना है तो हम ए और बी दोनों का जो मिक्स्ड फॉर्म होता है जिसको यूनियन बोलते हैं उसको हम वन में से माइनस कर देंगे बस। तो ये फॉर्मूला यूज होगा। पहले हमें ये फाइंड आउट करना होगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए गिवन है आपका three by eight plus one by two minus one by four. LCM eight होगा, आपको भी पता है, अगर इसको एट बनाएंगे तो फोर चार तीन सात में से दो गया तो ये फाइव, राइट, ये फाइव बाई एट आ गया। अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो one minus five by eight, तो ये कितना आ जाएगा three by eight. Option B is the answer. I hope कि आप बात समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, let A B C and P Q R be two congruent triangles such that A and P is equal to 90 degree, BC is 29, PR is 21, AB की वैल्यू बतानी है। दो ट्रायंगल पहले मैं ड्रॉ कर लेता हूं। लेट से ये पहला ट्रायंगल है और ये दूसरा ट्रायंगल है। First triangle is A B C and second one is P Q and R, right. We have given that A and P is 90 degree, this is 90 degree and this one is also 90 degree, right. BC is 29, BC is 29, okay.
Then we have to find the value of A B, anything else is given. अच्छा देखो नहीं भी गिवन है कोई भी, उससे भी कोई बात नहीं है। आपको पता है कि ये 90 डिग्री है अगर, तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल हुआ, ठीक है, और चूंकि ये कॉन्ग्रुएंट है और ये 29 है तो ये भी 29 होगा। अब अगर ये 20, ये आपको 29 पता चल गया, ये भी 29 है, हालांकि हम यहीं यहाँ से भी निकाल सकते हैं इसमें भी, ठीक है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। पी आर भी आपको 21 गिवन है, पी आर ये वाला 21 गिवन है तो ये भी 21 हो गया, ठीक है। और हमें ए बी बताना है। अब यहाँ ट्रिपलेट लग जाएगा क्योंकि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, और अगर आपको ट्रिपलेट याद हो 20, 21 और 29 का ये ट्रिपलेट याद है तो आप देखोगे 21 दिया है, 29 दिया है, तो एक जो थर्ड वन बचा वो आपका 20 होगा और बी अपना आंसर हो गया। अदरवाइज आप पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हो और ए बी की वैल्यू डायरेक्ट निकालोगे 29 square minus 21 square, right. आगे बढ़ते हैं, अब क्वेश्चन नंबर 20 हमने सॉल्व कर लिया। अब आते हैं ट्वेंटी फर्स्ट पे। X की वैल्यू आपको गिवन है यहाँ पर, राइट, और हमें बताना है x to the power minus two की वैल्यू, ठीक है, x to the power minus two, it means one by x square हमें बताना है ओवरऑल। तो एक काम करते हैं, पहले इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं। अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो इसको ऐसे लिखोगे कि x की जो वैल्यू है तो ये हो गया थ्री का स्क्वायर नाइन बाई फोर, और इस माइनस को अगर हटाओगे तो ये रिवर्स होगा, यानी कि इसका इन्वर्स लिखना होगा जो कि हो जाएगा थ्री बाई फोर, और पावर अगर फोर है तो इसको फोर टाइम्स हम लिख देते हैं, ठीक है। अब काट पीट लो अगर कुछ कटने वाला है तो, हालांकि कुछ कटा ही नहीं तो x की वैल्यू आ गई। ये इसको टू टाइम्स हम थ्री लिख सकते हैं, राइट, तो ये two and two four and two six, three to the power six हो गया and four to the power five आया, राइट। ये x की वैल्यू है। अब अगर हमें x square लिखना हो तो ये थ्री टू the power twelve हो जाएगा और four to the power ten हो जाएगा। लेकिन ये अलग अलग होने का क्या कारण है, दोनों सेम आना चाहिए था। एक मिनट, अच्छा यहाँ दो था, मैंने थ्री बाई फोर लिख दिया, ये गलत है, थ्री बाई टू था, ये थ्री बाई टू था, तो ये एक दो तीन चार और यहाँ पे दो छः, फोर टू टू the power ये सिक्स आता, तो ये टू टू the power twelve हो गया। यानी कि मैं एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या लिख सकता हूँ, three by two to the power twelve, तो x x to the power minus two क्या होगा, इसका इनवर्स, यानी कि two by three and to the power minus में ट्वेल्व, ठीक है। माइनस में ट्वेल्व लिखने की क्या जरूरत है, प्लस में ट्वेल्व लिखेंगे ना, क्योंकि हमने अंदर चेंज किया हुआ है, टू बाई थ्री और power twelve, option C is the answer, ठीक है ना। यहाँ हमने माइनस लगाया है तो इसको अगर हम इंटरचेंज करेंगे तो ये भी इंटरचेंज होगा, टू ऊपर और थ्री नीचे आएगा, ये ध्यान रखिए। Option C is the right answer. Twenty first. Twenty second की बात करें, if this equal to eight and this equal to nine, value of A plus two B. A plus two B हमें बताना है, तो इसका मतलब कि हमें ए और बी की वैल्यू निकालने की जरूरत है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर अगर मैं दोनों साइड स्क्वायर करूं तो ये आएगा ए स्क्वायर और माइनस प्लस फोर बी स्क्वायर और माइनस का two A B, two two जा four A B, this is equal to आठ का स्क्वायर चौंसठ, ठीक है ना।
अच्छा अब बताओ अगर मैं दोनों साइड फोर ए बी को प्लस करना चाहूँ, इसको प्लस में लिखना चाहूँ तो हमें दोनों साइड क्या करना होगा, एट ए बी जोड़ना होगा। एट ए बी इधर भी जोड़ दो और एट ए बी इधर भी जोड़ दो। जोड़ने से होगा क्या, ये टोटल कितना बन जाएगा आपका, आप बताओ A square plus four B square और plus four A B, right. और ये हो गया आपका सिक्सटी फोर प्लस एट और ए बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपका नाइन बाई टू यहाँ से, ठीक है ना। अब देखो आगे क्या होगा, ये क्या बन गया आपका ए प्लस टू बी का होल स्क्वायर और ये आ गया दो चौके आठ और नौ चौके छत्तीस, ये आ गया सौ। तो यहाँ से ए प्लस टू बी की वैल्यू कितनी आ गई, सौ का स्क्वायर रूट टेन। और यही अपना आंसर है क्योंकि हमें यही बताना था, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number twenty third, which of the following statement is not true. इनमें से कौन सा ट्रू नहीं है। पहला ऑप्शन है अपने पास, if the sides of a triangle in the ratio this and this and this then two of its angle are acute angles. ये साइड का रेशियो दिया है, पूछ रहा है कि क्या दो एंगल एक्यूट होंगे इसमें, ठीक है चेक कर। देखो एक चीज आपको पता होगा कि फाइव, ट्वेल्व और थर्टीन ये क्या होते हैं, ये ट्रिपलेट्स होते हैं, ठीक है। ट्रिपलेट्स होने का मतलब कि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल के साइड हो सकते होते हैं और राइट एंगल ट्रायंगल में आपको पता होता है होगा कि एक 90 डिग्री बचता है तो बाकी दो आपका एंगल जो होगा वो एक्यूट ही होगा, न्यून कोण होगा, तभी उनका सम 90 होगा, यानी कि बाकी के दो तो 90 से छोटे होने चाहिए, तो वो एक्यूट एंगल ही हुए। तो ये वाला तो आपका ट्रू है, हमें चाहिए जो फॉल्स हो, ट्रू नहीं हो। सेकंड है the area of an isosceles triangle with sides this this and this is this. अच्छा बताओ ये एरिया बताना है आइसोसेलेस ट्रायंगल का। आइसोसेलेस ट्रायंगल का एरिया हम कैसे निकाल सकते हैं, अगर आप चाहो तो डायरेक्ट फॉर्मूला भी याद रख सकते हो। मान लीजिए अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ये आपका ए है, ये ए है और ये बी है, ऐसा गिवन है, ठीक है। अब एरिया अगर आपको निकालना है तो आप क्या लिखोगे, मान लो इसको आधा करोगे तो ये बी बाई टू हुआ और ये भी बी बाई टू हुआ, ठीक है। अब यहाँ से हाइट कैलकुलेट करोगे, अगर आपको हाइट लिखना हो तो हाइट कैसे लिखोगे, अंडर रूट ऑफ हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर, यानी कि A square minus B square by four. तो इसको आप four A square minus B square by two लिख सकते हो और ये अंडर रूट हुआ, ये हाइट हो गया। तो इसका एरिया कितना आएगा, one by two into base into height. Base इसका कितना था आपका बी और हाइट ये निकला है आपका four A square minus B square under root में, और बाई टू लिखोगे तो ये बाई फोर बन जाएगा। तो ये ओवरऑल एक, एक एरिया का फॉर्मूला हुआ किसके लिए, आप याद भी रख सकते हो। ये फोर है, ये एरिया का फॉर्मूला हो गया आइसोसेलेस ट्रायंगल का एरिया। अब इसमें अगर मैं डायरेक्ट वैल्यू पुट करूं तो देखो ये वन बाई फोर बी यानी कि बेस जो थर्ड साइड है वो थ्री ए है तो मैं रख दूंगा थ्री ए और इंटू फोर ए स्क्वायर यानी कि फर्स्ट वाले का स्क्वायर, तो फर्स्ट टू ए है, ठीक है। अच्छा ए और बी हमने लिया है।
तो बेस के जगह पर तो हम वही लेंगे, क्या ये हमने बेस लिया था यहाँ पर, ठीक है, और इंटू हाइट में हमने हाइट की वैल्यू रखी थी, कोई बात नहीं, चलो। तो बेस के जगह पर मैंने थ्री ए रख दिया और फिर रखना है आपको फोर ए स्क्वायर, तो फोर और ए स्क्वायर यानी कि टू ए का स्क्वायर, तो दो दूना चार और ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर यानी कि थर्ड साइड आपका, तो तीन तीन नौ और ए स्क्वायर ये आ रहा है। तो ये आ गया वन बाई फोर और इंटू का थ्री ए और इंटू का चार चौका सोलह में से नौ गया तो सात और ए स्क्वायर। इसको आप लिखोगे थ्री बाई फोर और इसमें से एक ए बाहर आएगा तो ए स्क्वायर और अंडर रूट सेवन बचेगा। तो ये आंसर आ रहा है आपका फाइनली थ्री बाई फोर या फिर three root seven by four और ए स्क्वायर, और इसमें रूट थ्री बच रहा है तो ये तो गलत हो गया और हमें फॉल्स ही बताना था, ऑप्शन बी ही गलत है। बाकी आप चाहो तो इनको आगे कंटिन्यू कर सकते हो, लेकिन जब हमें फॉल्स मिल गया तो आगे बढ़ने की जरूरत नहीं रही। क्वेश्चन नंबर 24 में आपको ये गिवन है cot to the power four a plus cot square a equals to one, और हमें ये वैल्यू बतानी है। ये पावर फोर है, ध्यान देना, और ये स्क्वायर है, ठीक है ना। अच्छा एक चीज याद रखना है, जनरली मैंने ऐसा क्वेश्चन बहुत बार आपको बताया है पहले भी कि ऐसे क्वेश्चन में आपको करना क्या है। देखो यहाँ कॉस के फॉर्म में हमें आना है तो हम यहाँ से कॉस निकालने की कोशिश कर सकते हैं या फिर कॉस को कॉट बनाने की कोशिश कर सकते हैं। हमारे पास दो उपाय हैं, ठीक है। अगर मैं इसको आगे सॉल्व करूं तो एक काम कर सकते हैं, जैसे मान लो आपने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा एक कि cosec square cosec square theta minus cot square theta, इसकी वैल्यू होती है वन, राइट। अब अगर मुझे कॉट स्क्वायर लिखना हो, ठीक है, या इसको इधर लेके चला जाऊं तो मैं ये बोल सकता हूं कॉसेक स्क्वायर। अच्छा क्या यहाँ पे हम यहाँ से आपका कॉसेक स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये होगा one plus cot square theta. अगर ये चीज पता है तो आप यहाँ से एक काम कर सकते हो, यहाँ से देखो अगर मैं कॉट स्क्वायर थीटा जो है वो कॉमन ले लूं तो अंदर पावर फोर है तो यहाँ पर एक बार और कॉट स्क्वायर थीटा रह जाएगा, प्लस वन आएगा, राइट, और राइट साइड में वन हो गया। आपको पता है कि one plus cot square cosec square के बराबर है, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं कि ये कॉट स्क्वायर थीटा और इंटू का क्या हो गया, कॉसेक स्क्वायर थीटा, ये वन हो गया। अब यहाँ से मैं कॉट स्क्वायर थीटा लिखूंगा कि ये वन बाई इधर जाएगा तो one by cosec square theta जो कि साइन स्क्वायर के बराबर होता है, तो ये साइन स्क्वायर थीटा हो गया। यानी कि मैं ये समझ गया कि देखो कॉट स्क्वायर जो है वो साइन स्क्वायर के बराबर है। क्यों? अब कॉट स्क्वायर अगर साइन स्क्वायर के बराबर है तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ। अब देखो यहाँ से अगर मैं कॉस स्क्वायर को कॉमन ले लूँ, कॉस स्क्वायर थीटा को, तो ये पावर फोर है तो यहाँ पर एक बार और कॉस स्क्वायर थीटा रह जाएगा और माइनस का थ्री रह जाएगा क्योंकि ये स्क्वायर तो बाहर आ गया। अब इसको मैं लिख रहा हूँ कि ये वन माइनस साइन स्क्वायर है और इंटू इसको भी मैं लिख दूंगा कि ये भी वन माइनस साइन स्क्वायर है, ठीक है।
और माइनस का ये थ्री, ठीक है ना। अच्छा अब देखो वन माइनस साइन स्क्वायर है और ये वन माइनस साइन स्क्वायर है, हमें ये भी पता है कि साइन स्क्वायर कॉट स्क्वायर के बराबर है, तो मैं साइन स्क्वायर के जगह पर कॉट स्क्वायर लिख देता हूँ और इसको मैं एक्स मान लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। कॉट स्क्वायर को मैं एक्स कह देता हूँ तो साइन स्क्वायर को भी एक्स कहना होगा, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको लिखता हूँ, ये वन माइनस साइन को लिख दूंगा एक्स का स्क्वायर और ये फिर से वन माइनस एक्स का स्क्वायर और माइनस का थ्री, इनको मल्टीप्लाई कर देता हूँ। अगर मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो ये बिल्कुल सेम वैल्यू आ जाएगी, one minus x square minus का थ्री, और जब एक्स स्क्वायर से इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का x square minus minus plus का x to the power four and minus minus plus three x square, right. अब ये वैल्यू कितनी आ गई देखो यहाँ पर, ये वन और माइनस थ्री, ये माइनस का टू हो गया, ये एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर यानी कि माइनस का टू एक्स स्क्वायर और ये प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर, तो ये प्लस का एक्स स्क्वायर हो गया और प्लस ये हो गया x to the power four. अब अगर मैं एक्स के जगह पर फिर से कॉट रख दूं तो ये कितना बना, x to the power four यानी कि ये cot to the power four theta हुआ, प्लस एक्स स्क्वायर यानी कि कॉट स्क्वायर थीटा और माइनस का दो। अब आपको ये चीज पता है कि ये जो वैल्यू है आपका cot to the power four और कॉट स्क्वायर, ये क्वेश्चन में वन गिवन है, ये वन गिवन है, तो इसके जगह पर अगर मैं वन पुट कर दूं तो वन माइनस टू कितना आ जाएगा, माइनस का वन, ठीक है। तो ऑप्शन बी सही होगा और ये क्वेश्चन थोड़ा अच्छा है, ठीक है, फंसाने वाला हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sum of money is divided among A B and C in the ratio four three and six, if the share of C is this more than B then how much amount will A get more than B. ठीक है, देखो सी का हिस्सा बी से 600 अधिक है, इसी में डायरेक्ट आप देख लो, ये ए है, ये बी है, ये सी है। सी जो है वो बी से कितना ज्यादा है, थ्री यूनिट ज्यादा है, क्वेश्चन में ये 600 दे रखा है। ए बी से कितना अधिक है, ए बी से वन यूनिट एक्स्ट्रा है, तो वन की वैल्यू बतानी है। तीन से इसको काट दो, two hundred and two hundred is the answer. Question number twenty five का ए आंसर होगा, ठीक है। और अभी तक अगर सोल्यूशन आपको पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर करें और सेकंड शिफ्ट का सोल्यूशन बहुत जल्दी मैं लाऊंगा। Second shift in the sense की एक जो 10 जनवरी को आपका पेपर हुआ था उसका भी सोल्यूशन मैं बहुत जल्द लेके आ जाऊंगा। अगर आप इसमें कमेंट करते हो तो कमेंट करो और वीडियो को शेयर करो और साथ में लाइक करो ताकि हमें पता चले कि आप कितने सिंसियर हो सीएचएसएल के टीयर टू के सोल्यूशन के लिए। The population of the city was this two years ago, if it had increased by four percent and five percent in the last two year, find the present population of the city. देखो ये दो साल पहले का केस है, ठीक है, तो ये आप लिख लो वन सेवन फाइव ट्रिपल जीरो, ठीक है। और एक बार चार परसेंट बढ़ता है तो चार परसेंट बढ़ेगा, तो चार परसेंट का मतलब कितना होता है, आप बोलोगे चार परसेंट होता है पच्चीस चौके सौ एक बटा पच्चीस, यानी पच्चीस पर एक बढ़ जाएगा तो इसको हम छब्बीस बटा पच्चीस लिखेंगे और इंटू का पांच परसेंट होता है वन बाई ट्वेंटी, यानी बीस पर एक बढ़ेगा तो इक्कीस बटा बीस लिखेंगे। काट पीट लो, इस जीरो से ये जीरो कट गया, ठीक है, पच्चीस से इसको काटोगे पच्चीस सत्ते एक सौ पिछहत्तर और ये दो जीरो अभी भी जिंदा है। अब इस दो से काटोगे इसको तो ये थर्टीन टाइम्स, ठीक है, इक्कीस सत्ते होता है एक सौ सात दूना चौदह, एक सौ सैंतालीस, ठीक है, और गुणा में हो गया डबल जीरो भी है और इंटू का थर्टीन, ये मल्टीप्लाई करना है तो ये दो जीरो तो रहेगा ही, और तेरह सत्ते इक्यानवे लास्ट में वन आएगा, और फिर तेरह चौके बावन और नौ चार तेरह, नहीं नौ चार नहीं, तेरह चौके बावन तो पाँच बचा ना, तो नौ पाँच चौदह, तो फोर वन डबल जीरो, यहाँ पे फोर आ रहा है basically, four one double zero, four one double zero भी लास्ट में नहीं है। एक बार फिर से मल्टीप्लाई करते हैं, तेरह सत्ते इक्यानवे बचा नौ और तेरह चौके बावन और नौ दो ग्यारह, अच्छा डबल वन आएगा, double one double zero, sorry double one double zero यहाँ पे है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, ठीक है। पूरा कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं, अदरवाइज मैं डीएस भी लगा सकता था यहाँ पर और आप भी लगा सकते थे। क्वेश्चन नंबर 27 की बात करें, a dishonest shopkeeper sells rice at a cost price but makes 25% profit by using faulty weights. He decided to give a discount to attract more customers. What percent of discount should he offer to make 10% profit? उसे 10% प्रॉफिट भी चाहिए। सबसे पहले करता क्या है, वो गलत बाट का इस्तेमाल करके 25% तो फायदा ले लेता है, फिर उसने और ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए 10% मतलब कुछ छूट देना चाहा, आपको बताना है कितना छूट कर दे कि उसे 10% का हमें भी लाभ हो जाए। अच्छा देखो एक चीज आप क्लियर समझ लो, पहले उसे 25% का प्रॉफिट होता है, इसका मतलब क्या है, 25% मतलब क्या हुआ आपका वन बाई फोर, यानी कि चार पे एक का प्रॉफिट, मतलब क्या हुआ कि चार का उसका खरीदा था, सीपी अगर चार का था तो एसपी कितना हो गया फाइव, सीपी और एसपी का रेशियो हो गया फोर एंड फाइव। अच्छा यहाँ पर एक चीज बात बात बताओ, अगर वो बेचता है किसी को तो बोलेगा कि मैं एक केजी दे रहा हूँ, यानी कि सेलिंग को वो बताएगा कि मैंने आपको एक केजी दिया है, यानी कि आप यहाँ से भी डायरेक्ट ये चीज सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। डायरेक्ट आपको ऐसा नहीं है कि यहाँ से सॉल्व करोगे आंसर नहीं। जैसे अगर डायरेक्ट आप निकालना चाहो तो यहाँ पर बोलोगे कि देखो अगर सीपी चार है और एसपी पाँच है, मान लो मैं चालीस और पचास ही बोल देता हूँ, तो अब कह रहा है कि सीपी, इसको देखो अभी क्या कह रहा है कि दस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए, तो इस पर अगर टेन परसेंट बढ़ाओगे तो चालीस का दस परसेंट चार होगा, इसमें चार बढ़ा दो तो ये कितना होगा चौवालीस। अब ये चौवालीस में बेचेगा, ठीक है, यानी कि इसका इसको चौवालीस रुपए चाहिए, दस परसेंट प्रॉफिट कमाने के लिए तो चौवालीस रुपए ही चाहिए। पहले पचास में बेच रहा था, अब चौवालीस में बेचने लगेगा तो भी दस परसेंट का प्रॉफिट होगा, लेकिन पचास को चौवालीस बनाने से इसने कितना कम कर दिया, छह कम कर दिया, किस पे, पचास पे, और इंटू का सौ, तो ये पचास दूना सौ और छह दूना बारह, तो बारह परसेंट का इसको डिस्काउंट देना पड़ गया। इसे आप ऐसे भी समझ सकते हो जैसे पच्चीस परसेंट को मैंने चार पांच लिखा था, अब ये अगर हजार ग्राम दे रहा है तो इसको हजार बनाओगे तो दो सौ से मल्टीप्लाई करोगे तो हजार ग्राम ये पहले दे रहा था, ठीक है, हजार ग्राम का पैसा ले रहा था, लेकिन दे कितना रहा था, इसको हजार बनाने के लिए दो सौ से मल्टीप्लाई किया, यहाँ भी दो सौ से मल्टीप्लाई करोगे तो आठ सौ, यानी कि ये आठ सौ ग्राम दे रहा था और पैसे हजार ग्राम का ले रहा था। अब इसे टेन परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो आठ सौ के जगह पर ये कितना लेना चाहेगा, तो आप बोलोगे आठ सौ अस्सी, दस परसेंट बढ़ा दो बस इसको। अब हजार को अगर हमने आठ सौ अस्सी कर दिया तो कितना कम कर दिया एक सौ बीस, हजार पे एक सौ बीस तो सौ पे कितना बारह, तो बारह परसेंट का इसने डिस्काउंट दे दिया।
अगला क्वेश्चन है, एक गोले का व्यास 30% बढ़ जाता है तो वॉल्यूम में कितना वृद्धि होगा। देखो वॉल्यूम होता है इसका one by four by three और पाई आर क्यूब, ठीक है। आर थ्री टाइम्स आ रहा है तो तीन बार हमें तीस तीस परसेंट बढ़ाना होगा और कुछ नहीं, ठीक है। हालांकि व्यास आपका थर्टी परसेंट बढ़ रहा है, ध्यान देना। व्यास यानी कि डी जो होता है ये टू are के बराबर होता है। अब टू तो कांस्टेंट चीज है, अगर व्यास थर्टी परसेंट बढ़ेगा तो आर भी थर्टी परसेंट बढ़ जाएगा, सीधी सी बात है, ठीक है ना। तो ये कांस्टेंट चीज है तो हम थर्टी परसेंट तीन बार बढ़ाएंगे। थर्टी परसेंट का मतलब क्या हुआ आपका, थर्टी परसेंट हुआ आपका थर्टी बाई हंड्रेड यानी कि थ्री बाई टेन, दस पे तीन बढ़ना, यही बात है। तो आप बोलोगे कि दस पे तीन बढ़ना तो दस से तेरह होगा और तीन बार बढ़ाना है तो क्यूब कर दो, यानी कि हजार की वैल्यू थर्टीन का क्यूब आपको पता होना चाहिए कितना होता है, ये होता है आपका इक्कीस और सत्तानवे। अब हजार की वैल्यू अगर इतनी हो गई तो कितने का इसको वृद्धि कितना हुआ, तो आप बोलोगे कि वन वन नाइन सेवन का वृद्धि हुआ हजार पे, तो सौ पे कितना हुआ, परसेंटेज इंक्रीजमेंट हमें बताना है। तो ये दो जीरो से दो जीरो और डेसिमल से डिवाइड करोगे तो ये कितना आ जाएगा एक सौ उन्नीस पॉइंट सात परसेंट, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो है वो सही उत्तर है अट्ठाईस का। आगे बढ़ते हैं, उनतीसवें पे आ गए हैं। त्रिभुज एबीसी में ए पिचासी डिग्री, सी अट्ठावन degree, P Q R similar है एबीसी के, तो आपको बताना है कि क्यू की वैल्यू क्या हो गई। ये अगर एबीसी है, ध्यान से समझना, और ये है अपने पास P Q R, right. A जो है वो 85 है, दिस इज 85, और सी जो है वो 58 है, सी जो है वो 58 है। इसे हम निकाल ही सकते हैं, 180 में से माइनस कर देंगे, कोई बड़ी बात ही नहीं है। और चूंकि ये कॉन्ग्रुएंट है तो आप कॉन्ग्रुएंट नहीं है, समरूप है यानी कि सिमिलर है, तो भी कोई बात नहीं है। ए बी सी और पी क्यू आर, यानी कि ए इसके बराबर हो गया, ये पिचासी हो गया, अट्ठावन ये हो गया, तो ये निकाल लो, 180 में से माइनस कर दो, 180 माइनस इनका सम, तो ये आठ पाँच तेरह और आठ पाँच तेरह और एक चौदह तैंतालीस, तो सात इधर और तीस उधर, थर्टी सेवन डिग्री हो गया, यानी कि ऑप्शन बी ट्वेंटी नाइन का बी। लास्ट क्वेश्चन पर आ चुके हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। अब देखो, A and B each have a certain number of oranges. A says to B, if you give me ten of your oranges I will have twice the number of oranges left with you. B replies, if you give me ten of your oranges I will have the same number of oranges left with you. Find the number of oranges that A has. देखो कह रहा है ए बी से, क्या कह रहा है, ए ने बी को कहा कि अगर तुम मुझे दस संतरे दे दो तो जितना तुम्हारे पास बचेगा उसका डबल मेरे पास बचेगा। तो ए को अगर दस मिलेगा तो ए का दस बढ़ेगा और बी का क्या होगा, दस कम हो जाएगा। लेकिन ऐसे कंडीशन में ए ने बोला है कि इसकी वैल्यू बी से डबल होगा, तो मैंने बी से डबल कर दिया। सेकंड केस में बी ने क्या कहा है, देखो फिर से मैंने ए और बी लिख दिया। बी ने कहा ए को कि अगर तुम दस दे दो, यानी कि बी का दस बढ़ेगा और ए का दस कम होगा। तो ऐसे में कह रहा है I have same the number of oranges, यानी कि दोनों की वैल्यू सेम हो जाएगी ऐसे केस में। तो यहां से मैं बोल सकता हूं कि ए माइनस बी जो है दोस्तों ये बीस है।
ठीक है। और हमें किसकी वैल्यू बतानी है, हमें बतानी है ए के पास कितने हैं, तो यहाँ से बी की वैल्यू निकाल लो, बी की वैल्यू ए माइनस बीस आ जाएगा, ठीक है। और यही वैल्यू हम इसमें पुट कर देते हैं, जहां बी है वहां मैं ए माइनस बीस रख देता हूं और माइनस का ये दस। आप इक्वेशन बना के भी सॉल्व कर सकते थे, और ये बाकी ए प्लस टेन ऐसे ही है, ठीक है। दो से मल्टीप्लाई कर दो तो ये ए प्लस टेन और ये हो गया आपका टू ए और माइनस का तीस दूना साठ। अब इसको इधर कर दो और इसको इधर कर दो तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवेंटी, यानी कि सत्तर संतरे थे किसके पास, ए के पास। तो तीस का जो राइट आंसर है वो है डी। और पूरे थर्टी क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिया है, एक भी क्वेश्चन मैंने इस बार स्किप नहीं किया है। I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और साथ में कमेंट भी कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Nk maths को नहीं सब्सक्राइब किया तो हमारे यूट्यूब चैनल Nk maths को सब्सक्राइब भी कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट शिफ्ट में। Thank you for watching the video.